So finally Honda C D one ten launch हो गया है होंडा के साइड से और होंडा का B S six commuter segment वाले बाइक्स लोगों को लगा था कब आएंगे कब आएंगे, तो फाइनली ये लॉन्च हो चुका है और हम हैं यहाँ पर आनंद व्हील्स होंडा में। So I would like to say special thanks to Anand Wheels Honda Jabalpur who invited us in this launch event. First of all तो मैं वो फीचर बताऊंगा जो यहाँ पर होंडा हाईलाइट करता है और मेरे हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट फीचर है, वो यहाँ पर सिक्स इयर्स की वारंटी जो आपको बिना किसी एडिशनल कॉस्ट के इस बाइक में देखने मिलती है। होंडा के इंजन रिलायबल है, बाइक रिलायबल है, बट स्टिल होंडा को इस बात पर ट्रस्ट है, इसलिए होंडा यहाँ पर सिक्स ईयर्स की वारंटी देता है, जो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छा इनिशिएटिव है। सेकेंड फीचर यहाँ पर होंडा हाईलाइट करता है stylish headlamp with DC headlamp setup. अब DC headlamp सेटअप का मतलब ये है कि आप एक्सलेट करो चाहे ना करो, आपकी लाइट बीम की इंटेंसिटी कम नहीं होगी और जो नाइट में विजिबिलिटी को कहीं ना कहीं काफ़ी अच्छा बना देती है और इस कम्यूटर सेगमेंट के हिसाब से अच्छा फीचर कहा जा सकता है। पर थर्ड फीचर होंडा ने हाईलाइट किया है साइलेंट स्टार्ट। यहाँ पर ACG मोटर यूज़ की जाती है और आप जब भी इसे स्टार्ट करोगे आपको कोई भी नॉइज़ फील नहीं होगा। फोर्थ फीचर यहाँ पर होंडा हाईलाइट करता है engine start stop switch. इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो कन्वेंशनल आप स्विच देखते थे कि यहाँ पर स्विच को आप प्रेस करते थे आपका गाड़ी स्टार्ट हो जाता, वैसा यहाँ पर नहीं है। यहाँ पर इंजन किल स्विच जैसा आपको स्विच देखने मिलता है। आप इसे ऑन करोगे आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, आप जैसे ही ऑफ करोगे गाड़ी आपकी ऑफ हो जाएगी। मुझे ये ज़्यादा अच्छा लगा फीचर, काफ़ी कन्वीनियंट बना देगा ये आपकी गाड़ी के स्टार्ट को। फिफ्थ फीचर यहाँ पर होंडा हाईलाइट करता है कंफर्ट। इस सेगमेंट की बाइक यूजुअली लोग इसीलिए लेते हैं कि कंफर्टेबल रहती हैं और यहाँ भी आपको कंफर्ट से कॉम्प्रोमाइज़ देखने नहीं मिलेगा। होंडा ने यहाँ पर इसकी हाइट में भी कुछ चेंजेस किए हैं और इसके बारे में आपको पूरा डिस्कशन हमारे रिव्यू में मिलेगा, जिस फुल रिव्यू में हम पूरी चीज़ें कवर करने वाले हैं। अब यहाँ पर शॉर्ट में मैं आपको इतना बता सकता हूँ कि यहाँ पर इसकी जो सीट की हाइट है उसे कम किया गया है, जिसके थ्रू ये और ज़्यादा कंफर्टेबल हो गई है। सिक्स्थ फीचर यहाँ पर पास स्विच। अब आप पास स्विच सुनकर बोलोगे कि भाई पास स्विच तो कॉमन सी चीज़ है, लेकिन आपको बता दूं कि इस सेगमेंट में जो कम्यूटर सेगमेंट है यहाँ पर पास स्विच अभी उतना ज़्यादा कॉमन नहीं है। अनदर फीचर जिसे होंडा ने अगेन हाईलाइट किया है वो यहाँ पर इसका इंजन जो काफ़ी रिलायबल है, काफ़ी स्मूथ है। अब ये कितना स्मूथ है ये हम आपको पूरे रिव्यू में बताने वाले हैं। सो गाइस ये यहाँ पर फुल रिव्यू नहीं है, ये एक वॉक अराउंड वीडियो आप बोल सकते हो। इसका फुल रिव्यू आपको जल्द ही देखने मिलेगा इस चैनल पर, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो। और अगर आपका इस गाड़ी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम कर सकते हो या यहाँ पर यूट्यूब कॉमेंट बॉक्स में आप कॉमेंट करके पूछ सकते हो। मैं आप सभी के क्वेश्चंस कवर करने की कोशिश करूंगा उस फुल रिव्यू वीडियो में जो जल्द ही आने वाला है, तो प्लीज सब्सक्राइब करके रखना। So guys thanks a lot for watching our video. अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल भी मत भूलना।